इंडिन क्रिकेट टीम की काप्टन रोहित शर्मा हाली में दूसरी बार पिता बने थे। 15 नवंबर को उनके यहां बेबी बॉइ ने जन्म लिया। वहीं अब इस कपल ने अपने दूसरे बच्चे का नाम भी रख दिया है। रोहित और रितिका ने अपने बच्चे का क्या नाम रखा है आगे कि आपको इस वीडियो में बताएंगे और इस बात की जानकारी खुद रोहित की पत्न रितिका ने अपने ऑफिशल इंस्ट्रडाम स्टोरी पर शेयर करकर बताई है। बता दे कि रोहित और रितिका की एक बेटी है जिसका नाम समायरा है समायरा का जन्मा 2018 में 30 दिसंबर को हुआ था वहीं 2015 में रोहित और रितिका ने शादी रचाई थी नमश्कार में अशुतो शुपादे और आप बोल्ट स्काई हिंदी देख रहे हैं रोहित और रितिका ने अपने बच्चे का नाम रखतिया है और इस क्यूट बेबी बॉय का नाम अहान शर्मा रखा गया है और इस बात के जानकारी खुद रोहित की पतनी रितिका ने अपने ऑफिशल इंस्ट्रग्राम पर स्टोरी शेयर करके दी है वहीं आपको बता दें अहान नाम संस्क्रित के एक शब्द आहा से लिया गया है और इसका मतलब होता है जागरत करना अहान नामकर्त भोर, सुरियोदे, प्रकाश की पहली किरण, सुबह की महमा आदी या नामवाला व्यक्ति हमेशा सीखने और आगे बढ़ने की कोशिश करता रहता है वही रोहित शर्मा आहान के जन्म के वज़े से अस्ट्रेलिया में चल रही बॉर्डर गर्वास के ट्रॉफी के पहले टेस्ट का हिस्सा नहीं बन पाई थे उनकी गयर मौझूदगी में जस्पृत बॉम्रा ने पर्त में खेले गए पहले टेस्ट में भारत की कप्तानी की थी वही टीमीना ने पहले टेस्ट में ऑस्ट्रेलिया को एक तरफा हरा दिया हुए परिवार के चार सदस्यों के क्यारिव केचर लगाए गए थे वही माता पिता एक बच्चा लड़का और एक बच्ची की क्यारिय रुतिका का अपने बच्चे के नाम की घोशना करने का एक बहुत प्यारा तरीका भी था क्योंकि परिवार के प्रत्रीक सुदस्द्विक के नाम के शिर्ष पर उनके नाम थे जैसे रुतिका के लिए रीट्स रोहित के लिए रो और समाईरा के लिए सैमी इसके लबावा उस बच्चे का नाम आहान रखा गया था और ऐसा लगता ही कि रोहित और रुठिका ने अप इस वीडियो में इतना ही आपकी कह रहा है कमेंट बॉक्स में लिखके जरूर बताएगा धन्यवादी अन्यवादी टाइडिए झाते जरे लिखके जर में झाते сам में वेकै जर रहा है कि ऑम झाते यूच्छपाます